नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bright future में। आज है 15 December. आज कक्षा छः के लिए हिंदी विषय का गृह कार्य आया है। पाठ का नाम है नादान दोस्त। यहाँ पांच प्रश्न हैं नादान दोस्त पाठ से संबंधित। हम एक एक करके इन पांचों प्रश्नों को हल करेंगे। तो बढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, नादान दोस्त कहानी के लेखक का नाम लिखो। इसका उत्तर है, नादान दोस्त कहानी के लेखक का नाम प्रेमचंद है। प्रश्न संख्या दो, नादान दोस्त कहानी में किन दो बच्चों के बारे में बतलाया गया है? इसका उत्तर है, नादान दोस्त कहानी में केशव और श्यामा के बारे में बतलाया गया है। प्रश्न संख्या तीन, केशव और श्यामा के पिता किस कार्य में व्यस्त रहते थे? इसका उत्तर है, केशव और श्यामा के पिता पढ़ने लिखने में व्यस्त रहते थे। चौथा प्रश्न, क्या यह सही है कि चिड़िया के अंडे छूने से खराब हो जाते हैं तथा चिड़िया क्या उन्हें सेती नहीं है? हाँ या ना में उत्तर दो। तो यह जो कथन है यह बिल्कुल सही है। अगर हम चिड़िया के अंडे को हाथ लगाते हैं तो चिड़िया उन अंडे को नहीं सेती है। प्रश्न संख्या पाँच, चिड़िया ने कार्निस पर कितने अंडे दिए थे? इसका उत्तर है, चिड़िया ने कार्निस पर तीन अंडे दिए थे। हमने एक एक करके पांचों प्रश्नों को हल कर लिया है। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। जो भी हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि भविष्य में आने वाले वीडियो आपको समय पर मिलते रहें। धन्यवाद।